भारत में रहने वाली 25 साल की मिलोनी दोशी कुलम्बिया युनिवरस्टी में मास्टर जिगरी करना चाहती हैं मिलोनी भारत बायोट्रक के तयार की गई को वैक्सीन के दोनों डियोज ले चुकी हैं लेकिन देक्त ये है कि को वैक्सीन को अबे तक डवलु एचो से अपरुवल नहीं मिला है इसलिए कुलम्बिया युनिवरस्टी की ओर से उनसे कहा गया है कि जब वो कैंपस में आएंगी तो उन्हें दुबारा वैक्सीन लगवानी होगी हानकि अभी इस बारे में कोई भी एक्सपर्ट ये डॉक्टर ये नहीं कह रहे हैं कि दुबारा वैक्सीन लगवाना कितना सेफ होगा मिलोनी दूशी अकेली नहीं हैं जिन में ऐसा कहा गया है बलके ऐसे लाखो चातर चातराएं हैं जो वोको वैक्सीन और स्पूत निक्वी की दोनों डोज ले चुके हैं लेकिन उनसे अमेरिका आने पर फिर से वैक्सीन लगवाने को कहा गया है ऐसे में चातरों में अब ये डर भी सता रहा है कि दोनों अलग अलग वैक्सीन लगवाना कितना सेफ होगा अमेर्की वेब साइट नियू यॉयॉक टाइम की रिपोर्ट के मताविक मार्च में से लेकर अब तक अमेर्का की चार सो ज्यादा यूनिवरस्टी ऐसा आदेश जारी कर चुकी हैं जिनमें ऐसे स्टुडेंट को दुबारा वैक्सीन लगवाने को कहा गया है जिन्होंने को वैक्सीन और स्पूतनिक्वी लगवाई है ऐसा इसलिए क्योंकि इन दोनों ही वैक्सीन को अभी तक डबलु एचो के तरफ से अप्रूवल नहीं मिला है इन सब के अलावा एक दूसरी बड़ी समस्या ये है कि अगर पहले ही को वैक्सीन या स्पूतनिक्वी की दोनों डोस ले चुके हैं तो दुबारा से दूसरी वैक्सीन लगवाना कितना सेफ होगा इस बात का अभी कोई देटा नहीं है नियॉयॉक टाइम को अमेर की सीडी सी की प्रवक्ता क्रिस्टिन नाडलेन ने बताया है कि अभी तक दो अलग अलग वैक्सीन की एफेक्टिवनेस को लेकर कोई स्टडी नहीं की गई है हाला कि वो ये सलह जरूर देती हैं कि जो चात्र वैक्सीनेट हो चुके हैं और उन्हें फिर से डबलू एचो अप्रोड वैक्सीन लगवानी है तो कम से कम 28 दिन का गैप रखना चाहिए क्रोणा वैक्सीन और क्रोणा वाइरस से जुड़ी हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें